तो अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? आई होप आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह आप सब लोगों की दुआओं से मैं भी ठीक हूँ। तो यहाँ पर अभी हो रही है खीर बनाने की तैयारी। तो जैसे कि कप में आप लोगों ने देखा वो घी था और यहाँ पर है डब्बे में चीनी और यहाँ पर काजू बादाम को जो है मैंने पीस लिया है और मैं आज रवे की खीर बना रही हूँ। इससे पहले भी मैंने आप लोगों को रवे की खीर बनाना सिखाया था। तो ये देखिए रवे को हल्का हल्का सा मैं भून रही हूँ गैस पर कढ़ाई के अंदर। और यहाँ पर दूध जो है साइड में टोप में गर्म करने के लिए रख दिया है। दो लीटर दूध मैंने ले लिया यहाँ पर। और रवे को जो है एकदम हल्की धीमे आंच पर जो है हम इसको भूनेंगे। ज़्यादा लाल नहीं करना है हमें रवे को, बहुत हल्का सा मतलब भून लेना है, थोड़ा सा घी डाल के। पहले तो मैंने इसको ऐसे भून लिया, उसके बाद जो है मैंने थोड़ा सा घी डाल के इसको भूना। तो ये देख सकते हैं आप लोग। फिर यहाँ पर घी डालने के बाद थोड़ा सा गैस को फास्ट कर दिया मैंने, ताकि जो है कढ़ाई बहुत ठंडी हो चुकी थी। तो मैंने थोड़ा सा गैस फास्ट कर लिया। अच्छी तरह से इसको मिक्स कर लेंगे। तो थोड़ा सा घी यहाँ पर मुझे कम लग रहा है, तो और थोड़ा सा घी यहाँ पर हम ऐड करेंगे इसके अंदर, ताकि और अच्छी तरह से ये थोड़ा सा भुन जाए। जब घी होता है ना तो थोड़ा जल, जल्दी से ये भुन जाता है। तो सबसे पहले मैंने बिना घी के इसको थोड़ा सा भुना, उसके बाद मैं इसको घी डाल के भून रही हूँ। और माशाल्लाह आप यकीन नहीं करोगे, ये इतनी अच्छी खीर बनी थी मज़े की, माशाल्लाह बहुत ही अच्छी, बहुत टेस्टी बनी थी। तो यहाँ पर थोड़ा सा घी मैं और ऐड कर रही हूँ। आप लोग सोच रहे होंगे कि मैंने कप में घी यहाँ घी यहाँ पर क्यों निकाली हूँ, तो एक्चुअली मेरे पास जो है घी ख़त्म हो चुका है पूरी तरह से। तो ये घी जो है नीचे से अम्मी ने भेजे हैं और दूध जो है यहाँ पर हमारा गर्म होने लगा है। चीनी जो है मैंने इसमें ऐड कर दी। तो चीनी आप चाहें तो दूध खौलने के बाद चीनी ऐड करें, या फिर आप चाहें तो मतलब चीनी बाद में ऐड करें, पहले ऐड करें तो कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर जो काजू बादाम का पेस्ट जो मैंने तैयार किया था, मतलब जो बारीक जो पीस लिया था, वो भी मैंने इसमें ऐड कर दिया। सॉरी, कैमरा जो है बंद था, मैंने कैमरा बंद कर दिया था क्योंकि जो रवा है हमारा इसको भूनना था मुझे। तो ये आप लोग देख सकते हैं लाइट कैसे गोल्डन हो चुका है इसका रवे का कलर। और हमें इससे ज़्यादा इसे नहीं भूनना है, बस इतना ही इसको भून लेना है हमें रवे को। तो मैंने इसको अच्छी तरह से भून लिया। जब ये भून के हो गया तो मैंने देखिए इसको प्लेट में निकाल लिया। और प्लेट में निकालने के बाद माशाल्लाह ये देखिए काफ़ी अच्छा लग रहा है। तो यहाँ पर जो है दूध हमारा खोलने वाला है, ये देखिए। तो आपको इसी तरह से इसको चलाते रहना है ताकि दूध जो है नीचे ना लगे। चीनी डालने के बाद भी हो जाता है कि दूध जो है नीचे लग जाता है। तो यहाँ पर जो है इलायची मैंने ले ली है, पाँच छः इलायची को मैं इस तरह से कूट रही हूँ। मेरे पास जो है सिलबत्ता जो है वो वाला है, लेकिन वो थोड़ा तेज़ है क्योंकि उसमें ज़्यादातर मैं मिर्ची को ही कूटते रहती हूँ। तो मुझे एक इलायची के लिए छोटा सा लेना है इलायची कूटने के लिए। तो यहाँ पर इलायची भी मैंने इसमें ऐड कर दी। आप चाहे तो काजू बादाम को भिगो करके बारीक बारीक टुकड़ों में भी इसमें ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैंने क्या किया कि इसके अंदर मैंने आ, मतलब कूट कर ऐड कर लिया आ, पीस करके मिक्सर में। तो ये भी काफ़ी ज़्यादा टेस्टी लगता है, पूरा जो है मुंह में भी नहीं आता है। आ, बहुत सारे बच्चे भी मतलब क्या करते हैं, खाते नहीं हैं। तो यहाँ पर देखिए साथ ही में मैं घी भी इसमें ऐड कर दे रही हूँ।
दूध के अंदर ही। तो और जो कप के अंदर जो घी लगा हुआ रहता है साइड में इधर उधर से तो गर्म दूध मैंने इसके अंदर डाल दी। तो जो बाकी का बचा हुआ जो कप के अंदर घी होता है वो भी इसके अंदर चला गया। तो बच्चे जो है वो बहुत ज़िद करते हैं मतलब इस तरह से खाते नहीं है काजू बादाम, इसलिए जो है मैं पीस कर डालती हूँ। और यहाँ पर ये देखिए रवा जो है मैं इसमें डालने लगी हूँ अब थोड़ा थोड़ा सी। तो रवा जो है पाव किलो था, लेकिन मैं उतना नहीं ऐड करूँगी इसमें इसमें से मैं आधा ऐड करूँगी या तो फिर आ, मतलब आ, इसका एक चौथाई हिस्सा मैं रख लूँगी, बाकी का इसमें ऐड करूँगी, क्योंकि ये दो लीटर दूध है। आप अपने हिसाब से ऐड करिए, जैसे कि आपको बहुत ज़्यादा गाढ़ी रखनी है खीर या फिर पतली रखनी है तो आप मतलब जैसे कि ढाई सौ ग्राम इसमें ऐड कीजिए अगर आपको गाढ़ी नहीं रखनी है ज़्यादा। तो यहाँ पर जो है मैंने ज़्यादा बहुत ज़्यादा गाढ़ी भी नहीं की थी, मीडियम थी और बहुत ज़्यादा पतली भी नहीं, तो इस तरह से मैंने बनाई थी। तो मैंने थोड़ा सा एक चौथाई हिस्सा इसका इसमें से निकाल दी थी, ये पाव किलो जो रवा था इसमें से। और ये देखिए माशाल्लाह खीर बन के रेडी हो रही है। मतलब अब मैंने इसको लो मीडियम फ्लेम पर रखा है गैस को। तो खीर की जो थिकनेस है वो भी आप लोग देख सकते हैं, मैं चम्मच से दिखा देती हूँ आप लोगों को, ये देखिए। और इससे ज़्यादा ये और थिक हो गई थी जब मैंने इसका गैस का फ्लेम बंद कर दिया, तब ये और ज़्यादा थोड़ी थिक हो होते चली थी। तो माशाल्लाह खीर बहुत ज़्यादा अच्छी बनी थी, आप लोग ज़रूर ट्राई करना इस वाली रेसिपी को। ये बहुत ही सिंपल और अच्छी बनती है, बहुत सारे लोग चा चावल से भी बनाते हैं। तो अब होने लगे हैं फ़ातिहा, तो महबूब भाई जो है फ़ातिहा देने लगे हैं और यहाँ पर सब बच्चे लोग बैठे हैं। मैं जो है थोड़ा सा वीडियो शूट कर रही थी। तो हमारे घर में ऐसे होता है। और थोड़ा सा यहाँ पर आज आप लोगों को मेस लग रहा होगा, क्योंकि इधर पे जो है पूरा सामान इनका काम का रखा हुआ है, उधर से रिंग लाइट है और बेड है सामने ही। तो अब क्या करें, मुंबई में ऐसे ही होता है, यहाँ पर ऐसे छोटे छोटे से रूम होते हैं, इसी तरह से एडजस्ट करना होता है। तो तो यहाँ पर इसी तरह से एडजस्ट करना होता है, तो कोई बात नहीं, चलते रहता है। इंशाअल्लाह जब हमारा घर होगा तो वहाँ पर तो मैंने सुना है कि अच्छा ही होगा। आ, तो आप लोग भी दुआ करें और हम भी दुआ करते हैं कि जल्दी से मिल जाए और अच्छा सा घर हो जाए। तो ये देखिए यहाँ पर बच्चे लोग जो है दुआ मांग रहे हैं, बच्चे तो ऐसे ही होते हैं नटखट और शरारती। आ, ये देखिए यहाँ पर इनकी मस्ती भी चालू है। तो फ़ातिहा जो फ़ातिहा के लिए जो खीर जो रखी है मैंने कटोरी में, और यहाँ पर एक गिलास में पानी भी रखा हुआ है और अगरबत्ती जो है यहाँ पर रखी हुई है कप के अंदर, क्योंकि अगरबत्ती रखने वाला मेरे पास कुछ था नहीं तो मैंने यहाँ पर कप के अंदर ही रख लिया था। तो फ़ातिहा दे के हो चुका था, तो फ़ातिहा की खीर ही मैं बच्चों के साथ बांट रही थी बच्चों में। तो बाकी बाहर के बच्चे तो कोई है नहीं, तो अपने घर के ही जो बच्चे हैं आलिया, सना, अलीना और शाजिल, इन चारों को मैंने इसी में से फ़ातिहा की खीर ही दी, क्योंकि अच्छा होता है फ़ातिहा की खीर देना। तो माशाल्लाह khawaja garib nawaz ki chatti थी और बहुत अच्छा लगा, बहुत अच्छी बनी खीर माशाल्लाह। आप लोग ज़रूर इसको ट्राई करना इस रेसिपी को। और क्या होता है ना, जब इस मौके पर हम बनाते हैं ना कोई चीज़, वो ज़्यादा अच्छी बनती है। नॉर्मली अगर मैं बनाती तो मुझे नहीं लगता शायद इतनी अच्छी नहीं बनती टेस्टी, लेकिन इस तरह से जब हम बनाते हैं ना, सच्ची में ये बहुत टेस्टी बनती है। आप चाहे कैसे भी बनाओ, टेस्टी तो बनती ही है। तो यहाँ पर चारों को दे दिया मैंने और यहाँ पर जो फिर थोड़ी सी बची थी पहले में, वो यहाँ पर मैं थोड़ी सी खा लूँगी और बाकी थोड़ी सी इनके लिए बचा के रखूँगी। और ये अभी आए नहीं है काम पर से, बाहर गए थे। तो चलिए फिर अब मैं बनाने जा रही हूँ फालूदा। तो ये दूसरा दिन है, तो यहाँ पर जो है मैं बना रही हूँ फालूदा। और ये देखिए फालूदे के लिए जो दूध है वो गर्म हो चुका है और दूध के अंदर अब हम डालेंगे ये फालूदे का पैकेट। तो ये है फालूदे का पैकेट जो कि मैं हमेशा से यूज़ करती हूँ। तो यहाँ पर देखिए मैं ये रोज़ फ्लेवर है। तो दूध जो है गर्म हो चुका था ऑलमोस्ट, तो मैंने फिर इसके बाद इसमें ये ऐड कर दिया। दूध जो है एक लीटर से थोड़ा सा ज़्यादा है और मैंने थोड़ा सा आधा गिलास इसमें पानी भी ऐड किया ताकि जब ये थोड़ा सा पकेगा तो इसमें आ, मतलब ये इसके अंदर जो है थोड़ा और पानी होना चाहिए ताकि जब पानी होता है ना तो ये पकने के बाद और कम हो जाता है। और थोड़ा क्या होता है ना कि फिर बहुत ज़्यादा गाढ़ा हो जाता है। इसके अंदर सेवइयाँ होती है, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं इसके अंदर सब्ज़ा है, सेवई है और भी बहुत कुछ है। <clears throat> तो अब जो है गैस का फ्लेम मैं लो कर देती हूँ। तो वहाँ वाला गैस जो है वो सही नहीं है, ख़राब है थोड़ा सा, और उसको जब मैं लो करती हूँ ना तो वो बंद हो जाता है। तो मैं सबसे पहले क्या करी, दूसरा गैस चालू करके मैं क्या करूँगी, ये दूसरे वाले गैस पर मैं रखूँगी अपनी जो ये फालूदा है इसको, और उस वाला गैस मैंने बंद कर दिया। तो ये तो बहुत ही आसान है इसकी रेसिपी, आप लोग ट्राई करना ये वाले फालूदे को भी। और यहाँ पर गोश्त पानी में डाल के रखा हुआ है, मैं बनाऊँगी अभी गोश्त का सालन। यहाँ पर आटा गूंदने जा रही हूँ मैं। तो ये देखिए आटा भी मैंने रख लिया थाले में निकाल के। तो चलिए इसको लो मीडियम फ्लेम पर पकने देते हैं कुछ टाइम। तो ये देखिए पक के हो गया, ये अच्छी तरह से पक गया है। तो गैस का फ्लेम अभी भी लो है, तो थोड़ा सा हम क्या करेंगे इसको फिर थोड़ा सा थोड़ा देर और रखेंगे। अब जो है गैस का फ्लेम बंद कर दिया मैंने। तो खाना वाना सब हो गया और रोटी भी बन के तैयार हो गई थी, खाना हो गया, सब कुछ हो गया। और फालूदा जो है बन के तैयार हो गया और यहाँ पर बच्चे पीने भी लगे हैं फालूदा। और ये दूसरा दिन है, तो आज के व्लॉग को मैं यहीं पे एंड करती हूँ। दुआ में याद रखिएगा, अपना ख्याल रखिएगा और इसी तरह अपना प्यार और सपोर्ट बनाए रखिएगा। आज के व्लॉग में, पूरे व्लॉग में मैं कहीं भी ज़्यादा नहीं थी। तो चलिए फिर इसी तरह अपना प्यार और सपोर्ट बनाए रखिए, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।